परसेंट डालना
चलो तो आज अपन पढ़ने वाले हैं कैपेसिटेंस, और ये स्पेसिफिकली उन सभी बच्चों के लिए जो चाहते हैं कि भैया सिर्फ NCERT लेवल का पढ़ना है, NCERT से ऊपर लेवल नहीं। तो अपन पहले बेसिक NCERT लेवल पे पूरा पूरा ए टू जेड कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, सारे डेरिवेशंस करेंगे जो आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं फिर बता रहा हूं, ये वीडियो IIT JEE और नीट के बच्चों के लिए नहीं है, ये ट्वेल्थ बोर्ड CG BSE और CBSE के ट्वेल्थ बोर्ड के हिसाब से है। स्पेसिफिकली बोला जाए तो CBSE के ट्वेल्थ के हिसाब से है। तो आज अपन पूरा चैप्टर कंप्लीट करेंगे, बहुत जल्दी कंप्लीट करेंगे, सारे डेरिवेशन किस तरीके से आपको याद रखने हैं, क्या याद रखना है, सारी बातें अपन करेंगे। ओके, नोट्स बनाते जाइएगा थोड़ा बहुत, बाकी तो आप वीडियो को बाद में पॉज करके और बाकी नोट्स लिख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं कैपेसिटेंस। कैपेसिटेंस ये आपके चैप्टर नंबर टू पर है, है ना? चैप्टर नंबर टू है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एंड कैपेसिटेंस। तो उसका अपन कैपेसिटेंस वाला पार्ट आज अपन करने वाले हैं। आपके फिजिक्स बुक का chapter number two, class twelfth, class twelfth physics का, ट्वेल्थ CBSE फिजिक्स का अपन करने वाले हैं चैप्टर नंबर टू का कैपेसिटेंस पार्ट पूरा स्टार्टिंग से कंप्लीट। हाँ बोलो,
वो बना रखे क्या
क्या बना रखा था,
इसका फ्रंट
किसका फ्रंट?
लेक्चर वन कैपेसिटेंस का।
अच्छा वो नहीं है अभी। चलो तो स्टार्ट करते हैं। कैपेसिटेंस है क्या? आपने देखा होगा जनरली पंखे के ऊपर एक सिलेंडर रहता है, येलो व्हाइट कलर का सिलेंडर के सिलेंड्रिकल शेप में व्हाइट कलर का एक लगा रहता है हर पंखे के ऊपर, वही है आपका कैपेसिटेंस, है ना। ये आपने सर्किट में देखा होगा ऐसे सिलेंडर सिलेंडर टाइप से ऐसे उठे हुए होते हैं, ब्लू कलर के, ब्लैक कलर के, वही क्या है आपके कैपेसिटेंस। अब ये लगे क्यों है, इनका काम क्या है, है ना, और इनकी कैपेसिटेंस की डेफिनेशन क्या है, अपन वहां से स्टार्ट करेंगे। तो कैपेसिटेंस आप ये मान के चलो ये आपकी एनर्जी स्टोर करके रखती है। तो बाल्टी ऑफ एनर्जी, आप इसको क्या मान सकते हो कैपेसिटेंस को, क्योंकि बाल्टी टाइप दिखती है भैया, ऐसे ऐसे देखो स्फेरिकल टाइप की है ना, सिलेंड्रिकल टाइप की, सॉरी स्फेरिकल बोल दिया, सिलेंड्रिकल टाइप की ऐसे निकली रहती है ऐसे दो ठोक, तो बाल्टी टाइप जैसे दिख रही है। और ये क्या स्टोर करके रख रही है, एनर्जी। क्या स्टोर करके रख रही है, एनर्जी। तो कैपेसिटेंस को आप क्या मान सकते हो, बाल्टी ऑफ एनर्जी, बाल्टी of energy, bucket of energy, capacitance, है ना। तो कैपेसिटेंस क्या कर रहा है, एनर्जी स्टोर करके रखा है। क्या कर रहा है, एनर्जी स्टोर करके रखा है। किस फॉर्म में रखा है, कितनी रखा है, ये सब अपन डिराइव करेंगे अभी, है ना। बट चलो, कैपेसिटेंस क्या कर रहा है, एनर्जी को स्टोर करके रखा है। क्यों भैया? अब जैसे आपने देखा होगा पहले एक फोटो खींचने वाला कैमरा जो आता था पहले वाला, रील वाला, तो उसमें क्या होता था, आप एक फोटो खींचते थे तो एकदम ब्राइट लाइट आती थी, और उसमें लगी कितनी रहती थी, वही 1.5 वोल्ट की बैटरी। अब वो वो एक बैटरी उतनी हाई रोशनी पैदा नहीं कर सकती फ्लैश। तो होता क्या था, वहां पर कैपेसिटेंस होते थे, तो कैपेसिटर्स क्या होते थे, एनर्जी भर भर के रख लिए, और जैसे ही आपने फोटो क्लिक किया सारे ने एक साथ अपनी एनर्जी दे दी, तो एकदम फ्लैश चमकता था, है ना। तो जैसे अब वही मानो कि एक नल है, नल में धीरे धीरे पानी आ रहा है, अब उससे कहीं पर आग बुतानी है, बुता सकते हो नहीं, लेकिन अगर आप पहले से हजार बाल्टी भर के रख लो तो फिर तो फटाफट फेंक सकते हो ना।
तो है नल वही, लेकिन वहां से आपने क्या किया, स्टोर करके रख लिया। तो वही काम करता है कौन, कैपेसिटेंस। तो आप समझ रहे होगे कितना इंपॉर्टेंट है हर इलेक्ट्रिकल डिवाइस में, चाहे आपका कंप्यूटर हो चाहे आपका फोन हो, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है तो उसमें कैपेसिटेंस। इनफैक्ट ये कैमरा जो अभी मेरी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है इसमें भी कैपेसिटेंस लगा होगा। हर पंखे में कैपेसिटेंस जरूरत है, क्योंकि स्टार्टिंग में एक जर्क चाहिए होता है ना, हाई एनर्जी चाहिए होती है पंखे को चालू होने के लिए, वो कौन देता है, कैपेसिटेंस। बात समझ में आई? तो अगर, अगर देखा आ, आप कभी मान लो आपका पंखा खराब हो गया है और ऐसे हल्का सा टच करते ही चालू हो जा रहा है, तो तुरंत जो मैकेनिक आएगा वो समझ जाएगा कैपेसिटेंस खराब है इसका, बोलेगा कैपेसिटेंस लाना पड़ेगा, वो देखेगा कितने फैराडे का कैपेसिटेंस है, नया कैपेसिटेंस लाके लगा देगा। ठीक है, चलो तो आगे बढ़ते हैं। कैपेसिटेंस क्या है, बाल्टी ऑफ एनर्जी। बट इसको अपन इस तरीके से डिफाइन नहीं करते। अपन कैपेसिटेंस जो प्रॉपर्टी है, एक्चुअल में देखा जाए तो कैपेसिटेंस क्या है, एक प्रॉपर्टी, और ये प्रॉपर्टी अपन को किसको बोल रहे हैं, ability to hold charge per unit volt, है ना, ability to hold charge per unit volt. एक यूनिट वोल्ट में, एक यूनिट पोटेंशियल डिफरेंस में कितने चार्ज को आप होल्ड करके रख सकते हो। जितना ज्यादा चार्ज अगर कोई चीज होल्ड करके रख सकता है एक यूनिट वोल्ट में, किसमें, एक यूनिट वोल्ट में, हाथ नीचे भैया सीधे बैठो, एक यूनिट वोल्ट में जितना ज्यादा चार्ज स्टोर करके रख सके उसको अपन क्या बोलेंगे, कैपेसिटेंस। वो प्रॉपर्टी को, चार्ज को होल्ड करके, चार्ज को पकड़ के रखने की उनकी एबिलिटी हर एक यूनिट वोल्ट के लिए, पर वन यूनिट वोल्ट के लिए, उसी को अपन क्या बोलते हैं, कैपेसिटेंस। मतलब देखो चार्ज पर यूनिट वोल्ट, मतलब कैपेसिटेंस को अपन ने क्या डिफाइन कर दिया, चार्ज पर यूनिट वोल्ट। ठीक है, चार्ज कैसा यूनिट, ये ट्वेल्थ के बच्चे हैं, कूलम, और पोटेंशियल डिफरेंस की वोल्ट, तो कूलम पर वोल्ट को ही अपन ने नाम दे दिया, क्या नाम दे दिया, क्या नाम दे दिया, फैराडे, कैपिटल एफ से डिनोट करते हैं। ठीक है, तो कैपेसिटेंस ये प्रॉपर्टी है, तो ये स्केलर की वेक्टर क्वांटिटी, स्केलर। तो याद रखना ऐसा यूनिट, ऐसा यूनिट क्या है, ऐसा unit is Faraday, capital F से डिनोट करते हैं, and it is a scalar quantity. तो कैपेसिटेंस क्या है, एक प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी है या एबिलिटी बोल लो, to hold charge per unit volt. अब एक कमाल की बात बताऊं बच्चों, कमाल की बात क्या है, कमाल की बात देखो सुनो, ठीक है, ability to hold charge per unit volt is called capacitance, capacitance is Q by V, coulomb per volt, जिसको नाम दे दिया वन फैराडे। ठीक है, ऐसा unit is Faraday and it is a scalar quantity. रटा गई होगी इतनी चीज पक्का। आगे बढ़ते हैं, अब देखो इधर, इधर देखो, क्लास टेंथ में करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ी होगी आपने, मैं ही पढ़ाया हूं क्लास टेंथ में आप लोगों ने पढ़ी होगी करंट इलेक्ट्रिसिटी, इन्होंने तो नहीं पढ़ी है दोनों ने, है ना। आपने पढ़ी होगी क्लास टेंथ में इलेक्ट्रिसिटी, अभी ट्वेल्थ में तो इसके बाद पढ़ेंगे, कैपेसिटेंस के बाद अपन जस्ट करंट इलेक्ट्रिसिटी स्टार्ट करेंगे। तो वहां पर आपने देखा होगा आर होता था वो होता था आपका V by I, Ohm's law, Ohm's law याद आ रहा है?
आए हैं हम भी।
अब इनको याद आ रहा है Ohm's law, V is equal to I R, तो R is equal to V by I. तो आर जो रेजिस्टेंस था उसके फॉर्मूले में क्या आ रहा है, वी और आई, लेकिन आर ना तो वी के ऊपर डिपेंड करता था ना तो आई। किसी भी चीज का अगर ये वायर है मान लो, तो इसका जो रेजिस्टेंस है वो इस बात के ऊपर डिपेंड नहीं करता कि कितना पोटेंशियल डिफरेंस दिया, ना ही इस बात पे डिपेंड करता है कि इसके अंदर से करंट कितना जा रहा है। तो फॉर्मूला में भले ही है R is equal to V by I, लेकिन R does not depend on V and I. किसके ऊपर डिपेंड करता था फिर? Physical property, area, length, resistivity, समझ में आया? वैसे ही कैपेसिटेंस, अब इसको मिटा देते हैं ओम्स लॉ को, मिट जा, मिट गया, है ना। कैपेसिटेंस क्या है? Q by V, but capacitance do not depend, does not, sorry, not do not, does not, capacitance does not depends on Q and capacitance does not depends on V. Capacitance है कि चार्ज कितना होल्ड कर पा रहा है पर यूनिट वोल्ट, बट ये जो कैपेसिटेंस इसकी जो एबिलिटी है ना तो चार्ज के ऊपर डिपेंड करेगी ना वोल्ट, किसके ऊपर डिपेंड करेगी? उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर। तो क्या है फिजिकल प्रॉपर्टी, आइए चलिए देखते हैं, है ना। आगे बढ़े, क्लियर? आगे बढ़े, चलो। जितना काम का है, मैं अगेन मैं फिर से बता दे रहा हूं, ये लेक्चर IIT-JEE NEET वाले बच्चों के लिए नहीं है। ये किसके लिए है भैया? जो ट्वेल्थ में फोकस कर रहे हैं अभी, ट्वेल्थ CBSE बोर्ड देना चाहते हैं या सीजीबीएसई वाले के लिए भी है। सीजीबीएसई वाले के लिए एक आध टॉपिक हो सकता है छूटा हो, है ना, बट मेन जो CBSE में फोकस करना चाह रहे हैं उनके लिए है। हाँ, अगर आप इसको चैप्टर को समझ करके फिर कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स IIT-JEE NEET की मॉड्यूल से करोगे तो आपको IIT-JEE के लिए हेल्पफुल रहेगा, लेकिन खाली ये वीडियो आपको IIT-JEE NEET के लिए हेल्पफुल नहीं रहेगा, है ना।
तो ये वीडियो देख के हम कितने मार्क्स स्कोर कर लेंगे फिजिक्स में,
किसमें?
अगर आपके सारे वीडियोस देख लिए।
पूरे सारे चैप्टर्स के ट्वेल्थ के, तो ट्वेल्थ में फिर आपको देखो मार्क्स ट्वेल्थ बोर्ड जैसी मार्क्स जो बोर्ड हो, चाहे टेंथ बोर्ड हो चाहे ट्वेल्थ बोर्ड, उसमें मार्क्स आपके खाली इस चीज के ऊपर डिपेंड नहीं होते कि आपको कितना आता है, आप कितनी अच्छी तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। पांच परसेंट के आसपास तो उसी में फर्क पड़ जाता है। अच्छे से कैपिटल में लिख रहे हैं, लाइन छोड़ के लिख रहे हैं, अंडरलाइन कर रहे हैं, पांच परसेंट के आसपास सिर्फ ये फैक्टर होता है कि आप रिप्रेजेंट किस तरीके से कर रहे हैं अपना नॉलेज। तो मैं ये नहीं बोल सकता कि भैया ए टू जेड लोग के 95% के ऊपर आ जाएंगे, वो आपके ऊपर है कि आपने कितना सीरियसली इस वीडियो को देखा है, कितने अच्छे से नोट्स बनाए हैं, कितना अच्छे से रिवाइज किया है। अगर आप ये पूरा करते हैं तो आपके चांसेस 95 प्लस परसेंट लाने के हैं, क्योंकि कॉन्सेप्ट CBSE का, सीजीबीएसई का, सीजीबीएसई का एक आध छूट सकता है, मैं फिर से बता दे रहा हूं। CBSE बुक का, ये जो आपकी NCERT बुक है, इसका एक छोटा सा भी कॉन्सेप्ट नहीं छूटेगा, और ए टू जेड इसके जितने भी क्वेश्चंस हैं वो अपन डिस्कस करेंगे। ए टू जेड मतलब ये इनको जितने भी डाउट्स आएंगे वो अपन सारे के सारे डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, face to face class Surajpur में अगर आप हो, Surajpur के आसपास हो, अगर आपको face to face class join करनी है Surajpur में यहाँ पर, तो आप यहाँ पर आ सकते हैं। प्रॉपर एसी क्लासरूम में इस पूरे बोर्ड में अपन ए टू जेड चैप्टर आपका सिलेबस कंप्लीट करेंगे, वो भी दिसंबर तक।
आपके फर्स्ट जनवरी से पहले, है ना, आपके दिसंबर तक, थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक आपका पूरा का पूरा सिलेबस कंप्लीट कराया जाएगा। तो कितने महीने हैं? जून, जुलाई, जून चला गया, जुलाई चला गया, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, पांच महीने हैं।
जुलाई चला
और ये फाइव मंथ में आपको हर महीने का लगेगा सिर्फ फोर्टीन हंड्रेड। तो टोटल कितना हो गया?
ट्वेंटी सेवेंटी
सिर्फ सेवन थाउजेंड। बताओ सेवन थाउजेंड में ट्वेल्थ फिजिक्स कंप्लीट। चलो आगे बढ़ते हैं, है ना, चलो आगे बढ़े, है ना, आगे बढ़ते हैं। अब कैपेसिटेंस, कैपेसिटेंस अपन ने देख लिया भैया, कैपेसिटेंस होता है Q बाई वी, लेकिन ना तो वो Q के ऊपर डिपेंड कर रहा ना तो वो V के ऊपर, तो फिर किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है? फिजिकल प्रॉपर्टीज। तो जैसे एक एग्जांपल लेते हैं स्फेरिकल कंडक्टर, क्या लेते हैं? स्फेरिकल कंडक्टर, ठीक है, एक एक स्फेरिकल कंडक्टर ले लिए, रेडियस आर, इसमें चार्ज दे दिए कितना? Q। अब ये Q चार्ज तो पूरा इसके सरफेस में ही होगा, है ना, तो अब अगर इसके सरफेस में अगर मैं पोटेंशियल देखूं V, तो पोटेंशियल कितना आएगा? K Q बाई आर। निकाला था, किसी भी स्फेरिकल चार्ज के कारण उसके सरफेस पे या उसके बाहर वो पॉइंट चार्ज के जैसे एक्ट करता है, और एक पॉइंट चार्ज से आर दूरी पर कितना पोटेंशियल होता है? के क्यू बाई आर. ये अपन ने अभी पोटेंशियल में पढ़ा था इसी, इसी चैप्टर के आगे में, है ना। चलो तो K Q by R, potential आ गया, चार्ज आ गया, तो कैपेसिटेंस क्या लिख दोगे? कैपेसिटेंस हो जाएगा चार्ज बाई पोटेंशियल। तो कैपेसिटेंस हो गया चार्ज बाई पोटेंशियल की जगह लिख दूं के क्यू बाई आर, बिल्कुल कोई बुरा मानेगा नहीं।
yes sir
अब देखो क्यू ने क्यू को बेरहमी से मार डाला, तो क्या आ गया? C is equal to one by K के जगह क्या लिख सकता हूं? Four pi epsilon naught. K की वन बाई के की वैल्यू कितनी होती है? सॉरी, के की वैल्यू होती है one by four pi epsilon naught, तो वन बाई के की वैल्यू कितनी होगी? Four pi epsilon naught R. तो ये आ गया capacitance due to spherical conductor. ये क्या आ गया आपका formula? Capacitance due to spherical conductor, ठीक है, capacitance due to spherical conductor कितना आया? C is equal to four pi epsilon naught R. कितना आया? Four pi epsilon naught R. अब एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू देखोगे तो ये कितनी होती है? टेन की पावर माइनस ट्वेल्व। अब अगर मैं सबसे बड़ा कंडक्टर क्या है अपने पास? अर्थ, ये धरती माता, इससे बड़ा कंडक्टर है क्या? नहीं। अब इसका भी रेडियस अगर यहां पर डाल दो तब भी ये वैल्यू कितनी आएगी? बहुत छोटी, टेन की पावर माइनस सिक्स के आसपास। तो इसीलिए सोचो अब इतना बड़ा अर्थ का जब कंडक्टर टेन की पावर कैपेसिटेंस टेन की पावर माइनस सिक्स में आ रहा है, मतलब उनको बहुत छोटी क्वांटिटी चाहिए, तो इसलिए अपन फैराडे की जगह स्मॉल यूनिट ऑफ यूज करते हैं, स्मॉल यूनिट ऑफ Capacitance that is micro faraday. अपन हर जगह क्या यूज करेंगे? माइक्रो फैराडे, मतलब टेन की पावर माइनस सिक्स फैराडे, है ना। माइक्रो फैराडे मतलब वन माइक्रो फैराडे मतलब टेन की पावर माइनस सिक्स फैराडे, मतलब टेन की पावर माइनस सिक्स फैराडे को अपन क्या लिखेंगे? माइक्रो फैराडे। और क्यों यूज कर रहे हैं, बात समझ में आ गई? क्योंकि अपन को हमेशा बहुत छोटी क्वांटिटी मिलने वाली है, तो छोटी क्वांटिटी मिलने वाली है इसलिए अपन हमेशा किसमें लिखेंगे? माइक्रो फैराडे में। इज इट क्लियर? चमक रहा है पक्का? कोई प्रॉब्लम हो तो पूछ लेना या कमेंट सेक्शन में बता देना। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्लियर हो गया? तो पूरे इतने बड़े अर्थ के कंडक्टर, पूरा अर्थ सबसे बड़ा कंडक्टर है, इसका भी अगर आप कैपेसिटेंस निकालोगे, कैपेसिटी टू होल्ड चार्ज, तो बहुत कम आ रही है, है ना। अब बोला गया कि भैया बढ़ाना तो है, कुछ तो जुगाड़ लगाना पड़ेगा, बढ़ाना तो है, कैसे बढ़ाए? अब देखो यहां पर लिखते रहोगे क्या? हाँ, आगे बढ़े, लिख लिए ना। जो ऑनलाइन भी देख रहे हैं, अगर देखे तो कभी चांसेस तो कम है <laughs> कोई अगर देख रहे हैं तो भैया स्क्रीन पॉज करके नोट्स बना लेना, नहीं तो कहां जाएगा कॉन्सेप्ट, कौन से तार में फंसेगा अंदर तुम्हारे दिमाग के, पता नहीं चलेगा, है ना। ठीक है, आगे अब बोला गया भैया कि कैपेसिटेंस तो बढ़ाना है, कैपेसिटेंस तो, और अर्थ जितना बड़ा कंडक्टर भी नहीं चाहिए, छोटा सा हमें कैपेसिटेंस बढ़ाना है, कैसे बढ़ाएं, कैसे बढ़ाएं? तो बोला गया कि अच्छा कैपेसिटेंस होता है चार्ज पर यूनिट वोल्ट। अगर पोटेंशियल कम हो जाए किसी पर्टिकुलर चार्ज के लिए तो कैपेसिटेंस बढ़ाया जा सकता है, यस और नो? तो अपन ने बोला कि चलो भैया अगर ये एक कंडक्टर था मान लो क्यू चार्ज का, तो इसके आर रेडियस का, तो यहां पर पोटेंशियल कितना था? के क्यू बाई आर. और ये यहां पर पोटेंशियल क्यों था? क्योंकि इंफिनिटी में अपन ने क्या माना था, तो एक्चुअल में इंफिनिटी का पोटेंशियल जीरो था, तब यहां का पोटेंशियल कितना आया था? के क्यू बाई आर. मतलब भैया एक नेगेटिव चार्ज का मान लो अगर मैं इन्फिनाइट में रख दूं, माइनस क्यू इन्फिनाइट में रखा हुआ है, है ना, माइनस क्यू चार्ज का आर रेडियस का मान लो इन्फिनाइट में एक चार्ज रखा हुआ है, तो अब इसके इन्फिनाइट में तो इसके कारण यहाँ पर पोटेंशियल कुछ नहीं होगा, बस इसके कारण पोटेंशियल होगा। और ये दोनों पॉइंट के इन्फिनाइट और इस पॉइंट का पोटेंशियल डिफरेंस एक्चुअल में कितना है? के क्यू बाई आर. अब बोला जाए कि भैया इसको पास ले आओ, किसी डी दूरी पर ले आओ, एक और चार्ज ले आओ यहाँ पर, सेम प्लस क्यू था माइनस क्यू। अच्छा पोटेंशियल स्केलर क्वांटिटी की vector quantity? Scalar. Potential scalar quantity की वेक्टर क्वांटिटी? स्केलर। तो पॉजिटिव चार्ज के कारण पॉजिटिव पोटेंशियल होता है, नेगेटिव चार्ज के कारण नेगेटिव। तो भैया इसके कारण तो पॉजिटिव है, कोई नेगेटिव चार्ज आ जाएगा तो उसके कारण नेगेटिव हो जाएगा, तो ओवरऑल पोटेंशियल कम हो जाएगा। यही तो चाहते हैं, पोटेंशियल कम तो कैपेसिटेंस ज्यादा हो जाएगा कि नहीं? तो अपन ने बोला कि भैया एक दूसरे कंडक्टर को इंफिनिटी में क्यों रखे हो, पास लाओ, पास लाओ। तो एक पॉजिटिव चार्ज के पास क्या लेके आ गए? नेगेटिव चार्ज। तो नेगेटिव चार्ज कंडक्टर ले, ले आओगे तो ये पूरे की दूरी मान लो सेंटर से दी है, तो यहाँ पर पोटेंशियल इसके कारण तो के क्यू बाई आर और इसके कारण minus K Q by D, तो पोटेंशियल कम हो गया, पोटेंशियल कम हो गया तो कैपेसिटेंस बढ़ गया। बात समझ में आई? अब दो स्फेरिकल नहीं, अब अपन जो एक्चुअल में यूज करते हैं तो अपन क्या करते हैं? प्लेट्स। क्या यूज करते हैं? प्लेट्स, पैरेलल प्लेट बोलते हैं, मतलब एक पॉजिटिव चार्ज और एक नेगेटिव चार्ज सेम क्वांटिटी की, मतलब इसमें जितना चार्ज उतना ही इसमें चार्ज, सेम क्वांटिटी की दो पैरेलल प्लेट्स को यूज करते हैं, क्योंकि अपन ने देखा ना एक कंडक्टर के पास दूसरा कंडक्टर आ जाए अगर अपोजिट चार्ज का, नेगेटिव चार्ज का, अगर ये पॉजिटिव है तो नेगेटिव, नेगेटिव है तो पॉजिटिव, तो कैपेसिटेंस क्या हो जा रहा है? बढ़ जा रहा है। तो इसीलिए अपन ने बनाया फिर क्या? पैरेलल प्लेट कैपेसिटेंस। क्या बनाया? Parallel plate
Capacitor. C A P L C A
T capacitor, parallel plate capacitor, T O R जो भी है, टी आर टी ओ आर, ठीक है, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर। अब इसमें अपन ने क्या किया, नाम से समझ में आ रहा है पैरेलल प्लेट, मतलब आसपास दो पैरेलल प्लेट रख दी। अब याद रखना ये अब डेरिवेशन है आपका, अभी तक क्या रटने वाली चीज थी, कैपेसिटेंस क्या होता है, कैपेसिटेंस का यूनिट क्या है, कैपेसिटेंस स्केलर है कि वेक्टर है, एक स्फीयर के कारण कैपेसिटेंस कितना होगा, फोर पाई एप्सिलॉन नॉट आर, सब। अब अपन यहाँ को अपन को यहाँ पर डिराइव करना है capacitance of parallel plate capacitor, capacitance of parallel plate capacitance. सोए नहीं हो क्या तुम? क्यों, कब पहुँचे हो यहाँ?
सुबह नौ बजे।
अच्छा सुबह पहुँचे हो, अकेले गए थे?
हाँ।
है अपने घर से के लिए गए था ना लगे
हाँ ठीक है ठीक, आगे आगे बढ़ते हैं। पैरेलल प्लेट आज कंप्लीट करना है ये वीडियो जल्दी से जल्दी, भी सत्रह मिनट हो भी गए, वाह। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, तो भैया दो पैरेलल प्लेट को ऐसे रख दिया, एक प्लेट ये मान लो, एक और प्लेट इसके आगे ऐसे। इमेजिन कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो?
कर
हम्म, ठीक है, लो। अब इन दोनों के बीच की दूरी है मान लो डी, कितनी दूरी है? डी। इसमें चार्ज दे दिया आपने प्लस क्यू, इसमें चार्ज दे दिया आपने माइनस क्यू, और इसका जो पूरे का एरिया है वो मान लो ए, ठीक है। अब अपन को क्या डिराइव करना है? कैपेसिटेंस, और वो तो अपन को मालूम है क्या होता है, क्यू बाई वी, लेकिन अपन को मालूम है ना तो वो क्यू के ऊपर डिपेंड कर रहा है ना तो वो वी, तो एक्चुअल में कौन कौन सी चीजों के ऊपर डिपेंड कर रहा है ये अपन को फॉर्मूला निकालना है। इसका डेरिवेशन भी इंपॉर्टेंट है और इसका जो लास्ट का आंसर आएगा वो तो अत्यंत इंपॉर्टेंट है ही, बहुत ज्यादा है ना। चलो तो अब एक बात बताओ, आपने पढ़ा था इन्फिनाइट चार्ज के कारण जस्ट उसके आगे इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होती है, sigma by two epsilon naught.
याद है कि नहीं, ये पढ़ाया था, है ना? एक इन्फिनाइट चार्ज शीट के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी होती है? Sigma by two epsilon naught. अब ये दो पैरेलल प्लेट एक दूसरे से एकदम पास में है, तो एकदम पास वाली जगह के लिए तो इन्फिनाइट हो गया ये। अरे भले ही इतना छोटा हो, लेकिन दो प्लेट अगर एकदम पास हो तो उसके एकदम जस्ट सट के अगर जगह होगी तो उसके लिए इन्फिनाइट हो गया। अगर मैं इतना दूर खड़ा हूं तो मेरे लिए सामने वाली दीवार इन्फिनाइट नहीं है, लेकिन अगर मैं उससे जाके चिपक जाऊं यहां से तो अब तो इन्फिनाइट लगने लग जाएगी। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? एकदम सटीक जाऊं तो इन्फिनाइट नहीं लगने लग जाएगी। तो वैसे ही अब वो दो प्लेट आपकी कैसे एक्ट कर रही है एज ए इन्फिनाइट प्लेट। तो ये वाले के कारण भी अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी, sigma by two epsilon naught, इसके कारण भी कितनी, sigma by two epsilon naught. तो net electric field, net electric field inside capacitor,
Sigma by epsilon.
क्या क्या लिख रहा हूं मैं, कैपेसिटर है ना, net electric field inside capacitor कितनी हो जाएगी, sigma by two epsilon naught plus sigma by two epsilon naught, that is equal to sigma by epsilon naught. और सिग्मा, सिग्मा क्या है, चार्ज डेंसिटी। सिग्मा क्या है, एरियल चार्ज डेंसिटी, मतलब चार्ज बाई एरिया। सिग्मा क्या है, चार्ज बाई एरिया। तो सिग्मा की जगह मैं क्या लिख दूंगा, चार्ज बाई एरिया। तो एक्चुअल में इलेक्ट्रिक फील्ड जो बीच में है वो कितनी आई, Q by A epsilon naught. Is that clear, is that clear?
Yes sir. Yes sir.
चलो तो भैया इलेक्ट्रिक फील्ड आ गई। अब electric field into distance d, electric field into distance d क्या होगा,
D. Potential. नहीं क्या प्लस बोला पोटेंशियल नहीं बोला था शायद।
electric field, electric field into distance d क्या होगा, पोटेंशियल।
अभी तो बोला था।
क्या होगा, पोटेंशियल, ठीक है।
बैटरी रिएक्शन दे कंफ्यूज कर दिया खुद।
हाँ चलो, फोर्स इनटू डिस्टेंस डी आपका पोटेंशियल एनर्जी होता है, एफ डॉट डीएस इंटीग्रेट करके work done against any electrical field concept is stored inside the object in the form of potential energy, पढ़े थे ना पूरा, ठीक है। चलो तो electric field into distance direct multiply क्यों कर रहे हैं, क्योंकि कांस्टेंट है। अपन दोनों प्लेट के बीच में क्या मान रहे हैं, कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड। जब भी कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड होती है तो आप डायरेक्ट लिख सकते हो पोटेंशियल क्या होगा, electric field into distance d. तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना है, Q by A epsilon naught into d. तो पोटेंशियल आ गया, चार्ज तो क्यू आपको मालूम ही है, तो कैपेसिटेंस क्या होता है, Q by V, value put कर दें, क्यू की तो क्यू है ही, बस ये वी की वैल्यू जो है इसको यहां पर सेकंड वाले में से पुट कर देते हैं, किसमें, वन वाले में।
यस सर।
तो putting value of V from equation two into equation one, we get C is equal to Q upon, ये पूरा को डिवाइड करेंगे तो Q D upon A epsilon naught, cut गया, तो आंसर आ गया capacitance due to parallel plate capacitor is epsilon naught A by D, जो नींद में भी याद रखना है, नींद में भी याद रखना है, ठीक है, याद रहेगा। नींद में भी आपको याद होना चाहिए capacitance due to parallel plate capacitor. और एकदम आसान है, देखो फिर से एक बार, एक बार पूरा कंसंट्रेशन यहाँ पर लिखना बंद करो। पैरेलल प्लेट था, चार्ज क्यू माइनस क्यू, अपन ने इन्फिनाइट माना, इन्फिनाइट माना तो इलेक्ट्रिक फील्ड इसके कारण भी sigma by two epsilon naught, इसके कारण भी sigma by two epsilon naught, तो टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी हो गई, सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट। और सिग्मा क्या होता है, चार्ज बाई एरिया, तो टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड हो गई Q by A epsilon naught. Electric field मिल गई, electric field into distance D क्या होता है, potential, electric field into D potential, potential आ गया, यहाँ पुट कर दी, टफ है क्या, याद हो गया।
Yes sir.
पैरेलल प्लेट बनाना है, बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है, इनटू डी करना है, पोटेंशियल फॉर्मूला में C is equal to Q by V में डाल देना, इजी है डेरिवेशन, याद हो गया। क्या आज घर जाके एक बार देखोगे तो कल के बाद हमेशा याद रहेगा, बस। और सिंपल सा फॉर्मूला आया C is equal to epsilon naught A by D, जो आपको याद रखना है। चलो आगे बढ़े,
Yes sir.
आगे बढ़ते हैं। चलो लिख लो, लिख लो, लिख लो। वैसे ये वीडियो मैं आज ही अपलोड कर दूंगा अभी तुम लोगों के सामने, तो नोट्स बना लेना बाद में देख करके। वैसे भी जो बाद में देखेंगे वो तो स्क्रीन पॉज करके नोट्स बना सकते हो, आपके पास रहेगा पॉज बटन, स्पेस बार, है ना, पॉज किए और वीडियो। चलो आगे बढ़ते हैं फिर। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर हो गया, तो अपन ने देख लिया कैपेसिटेंस होता क्या है, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का कैपेसिटेंस कितना होता है वो भी अपन ने निकाल लिया, epsilon naught A by D. देखो एप्सिलॉन नॉट वो मीडियम के ऊपर डिपेंड करता है। अरे एप्सिलॉन नॉट क्या है, permittivity of free space, vacuum. तो अभी आपने दोनों प्लेट के बीच में क्या माना था, एयर या वैक्यूम, और कोई तो बात की नहीं थी, किए थे क्या?
No sir, सब रिलेटिव।
अब बात करते हैं किसी चीज की, अभी तक तो एयर या वैक्यूम है ना, तो अपन ने क्या मान लिया था, एप्सिलॉन नॉट एक्चुअल में था क्या, permittivity of free space, chapter one में पढ़ा था अपन ने, है ना, epsilon naught is permittivity of free space. अब अगर इनके बीच में कुछ ले आए, दोनों प्लेट के बीच में कुछ ले आए, जैसे वाटर या समथिंग कुछ, है ना, तो वहां पर से आपका एक आएगा डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट। एक्चुअल में क्या था वो, जब अपन ने पिछले चैप्टर में पढ़ा था कि दो चार्जें हवा में है तो उनके बीच में फोर्स लग रहा है one by four pi epsilon naught Q one Q two by R, ये लग रहा है, है ना, या Q one Q two by four pi epsilon naught R square, R square sorry R बोल दिया था, आर स्क्वायर, ये फॉर्मूला लग रहा था। बट अपन ने क्या देखा, पहले चैप्टर का रिवीजन कर रहे हैं अपन ये, है ना, अगर ये दो चार्ज हैं क्यू वन और क्यू टू, दोनों के बीच की दूरी आर, तो दोनों के बीच में जो फोर्स था वो था one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square, ये था। बट जैसे ही आपने इन दोनों चार्ज को पानी में डुबा दिया तो पानी में पोलराइजेशन हो जाएगा, पानी का एक अगर पॉजिटिव चार्ज के पास पूरा नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज के पास पूरा पॉजिटिव चार्ज, उसके कारण क्या होगा, यहां पर जो नेट फोर्स था वो क्या हो जाएगा, चेंज। तो यहां पर नेट फोर्स का चेंज को प्लस माइनस करने से अच्छा अपन बोलते हैं कि जो आपने बीच में मीडियम डाला उसके कारण एक्चुअल में क्या चेंज हो गया, परमिटिविटी। क्या चेंज हो गया, तो अपन ने क्या बोला, एप्सिलॉन नॉट की जगह वो तो स्पेस का था, आपने किसमें डाला, पानी में। तो अब यहाँ पर आपको ये इसके जगह किसका डालना पड़ेगा, पानी का। तो एफ लिखने के लिए आपको लिखना पड़ेगा one by four pi epsilon naught of पानी into Q one Q two by R square. अरे हंस के हो रहे हो, वाटर डब्ल्यू लिख लेना, ठीक है, एप्सिलॉन नॉट ऑफ पानी। लेकिन बोले भाई अब हर का एप्सिलॉन नॉट अलग अलग इतनी गंदी वैल्यू है, अरे स्पेस की कितनी आई थी, eight point eight five into ten की पावर माइनस ट्वेल्व, यही आई थी ना, बहुत गंदी सी, तो कैसे याद रखेंगे? तो बोले कोई ना, रिलेटिव याद रख लो। क्या बोले, रिलेटिव, ठीक है। तो एप्सिलॉन नॉट आर अपन ने डिफाइन किया रिलेटिव कि epsilon naught of any medium upon epsilon naught of sorry permittivity of any medium upon permittivity of space, इसको अपन ने डिफाइन कर दिया रिलेटिव परमिटिविटी। क्या डिफाइन कर दिया था, रिलेटिव परमिटिविटी, ये डिफाइन किया था। एक्चुअल में हो क्या रहा था, जो ये एप्सिलॉन नॉट था, एप्सिलॉन नॉट ये था परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस, लेकिन अब आपने फ्री स्पेस रहने ही कहां दी, फ्री स्पेस तो छीन ही लिए हो। अब वहां पर क्या आ गया, कोई ना कोई मीडियम आ गया, तो है ना, वो मीडियम के कारण क्या हुआ, अब एप्सिलॉन नॉट के जगह एप्सिलॉन नॉट ऑफ मीडियम लिखना था, तो अपन ने बोला एप्सिलॉन नॉट ऑफ मीडियम नहीं लिखेंगे भाई, हमारा मन ही नहीं है, हम लिखेंगे ही नहीं। तो अपन ने क्या डिफाइन किया, रिलेटिव परमिटिविटी। क्या डिफाइन किया, रिलेटिव परमिटिविटी। तो रिलेटिव परमिटिविटी क्या है, permittivity of any medium, permittivity of medium upon permittivity of space, free space मतलब वैक्यूम, है ना। तो किसी भी मीडियम का परमिटिविटी अपॉन स्पेस का परमिटिविटी मतलब एप्सिलॉन नॉट, उसको क्या बोल दिया, रिलेटिव परमिटिविटी। तो अब अगर किसी मीडियम का परमिटिविटी लिखना है तो मैं क्या लिखूंगा, स्पेस का परमिटिविटी इनटू रिलेटिव परमिटिविटी। यहां डिवीजन में है, उधर जाएगा तो क्या बन जाएगा,
मल्टीप्लिकेशन।
अरे इधर डिवीजन में है, उधर जाएगा क्या बन जाएगा। तो अब मैं यहां पर ईपी की जगह क्या लिखूंगा, मैं यहां ईपी हटा दूं, अब मैं यहां ईपी की जगह क्या लिखूंगा, F is equal to one by four pi epsilon naught epsilon naught R Q one Q two by R square. ये जो रिलेटिव परमिटिविटी थी इसी को अपन बोलते हैं डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट। क्या बोलते हैं, डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट। और अगर आप एक बात ध्यान से देखेंगे, आपके पूरे NCERT में one by four pi epsilon naught को के नहीं बोला है। क्यों? क्योंकि उसने ये जो रिलेटिव परमिटिविटी है इसको डिफाइन किया है as a dielectric constant K, capital K. बात समझ में आई? तो डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट वो क्यों आया? क्योंकि आपने स्पेस के जगह कोई और मीडियम डाल दिया, ऐसा मीडियम जो पोलराइज हो सकता है, जैसे H2O, उसके पास चार्ज नहीं है लेकिन सारे H2O arrange हो जाए, पॉजिटिव एक साइड नेगेटिव एक साइड, पॉजिटिव एक साइड नेगेटिव एक साइड, तो नेट नेट एक लेयर में पॉजिटिव आ जाएगा, एक लेयर में क्या आ जाएगा, नेगेटिव। बात समझ में आ रही है? तो वही पोलराइजेशन, पोलराइज हो गए ना चार्ज, पोलराइज हो गए। इसी पोलराइजेशन के कारण वो जो छोटे छोटे कागज के टुकड़े नहीं होते हैं, ऐसे बाल खींच, बाल में कॉम को घिस कैसे करोगे तो अट्रैक्ट होते हैं, वो इस पोलराइजेशन के कारण होते हैं।
बात समझ में आई? तो ये जो पोलराइजेशन के इफेक्ट के कारण जो आपका एक इफेक्ट आ रहा है, उस इफेक्ट को पढ़ने के लिए अपन ने यहाँ पर इसको क्या नाम दे दिया, रिलेटिव परमिटिविटी को डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट। मतलब एक तरीके से आप ये मान सकते हो जहां पर भी एप्सिलॉन नॉट आ रहा है स्पेस में, आप किसी भी मीडियम में डाल दोगे तो एप्सिलॉन नॉट की जगह क्या आ जाएगा, epsilon naught, epsilon naught R. बात समझ में आ रही है? मतलब permittivity of free space into relative permittivity, ये आ जाएगा। अब आते हैं यहाँ पर, ये तो पूरा रिवीजन हो गया आई थिंक पूरा पहले का, है ना, कि भैया कोई भी मीडियम में, किसी भी मीडियम में क्या इफेक्ट आ रहा है, तो डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट कहां से आया, ये बात क्लियर हो गई। जो रिलेटिव परमिटिविटी है उसी को डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट बोल रहे हैं, इज दैट क्लियर?
Yes sir.
जो रिलेटिव परमिटिविटी है उसी को क्या बोल रहे हैं, dielectric constant, is that clear?
Dielectric
चलो तो अब देखो, अब ये मान लो कैपेसिटेंस था पैरेलल प्लेट, तो जब ये खाली था, बीच में कुछ नहीं था या एयर था, तब इसका कैपेसिटेंस कितना आया था, epsilon naught A by D. अब एक बात बताओ, अगर यहां पर आपने डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट कोई मटेरियल डाल दिया, कोई भी जो करंट को कंडक्ट नहीं कर रहा, करंट कंडक्ट करेगा तो charge plus Q minus Q मिलके जीरो हो जाएगा, खत्म ही हो जाएगा पूरा का पूरा, है ना। तो अगर आपने यहां पर कोई ऐसा डाल दिया जो करंट को करंट फ्लो भी होने नहीं दे रहा, तो डबल फायदे हैं, एक तीर से कौन से दो निशाने, एक तो अगर पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज एक दूसरे से एकदम पास में रहेगा तो एक दूसरे के ऊपर फोर्स लगाएगा, भाई पकड़ के रखना उसको मुश्किल हो जाएगा, और कोई कंडक्टर वाला चीज से तो रोक नहीं सकते, तो अपन ने बोला क्या प्लास्टिक डाल दो बीच में, और प्लास्टिक डाले तो अलग फायदा मिल गया।
दो निशान।
क्या फायदा मिल गया, कुछ और मटेरियल डाल दिए तो एप्सिलॉन नॉट की जगह क्या आ गया, epsilon naught, epsilon naught R, जिसको क्या बोलती है dielectric constant K, A by D. अरे वाह भाई, कैपेसिटेंस भी बढ़ गया। दो फायदे, एक तो दोनों प्लेट आपस में चिपकेंगी नहीं, पॉजिटिव और नेगेटिव आपस में चिपकेंगी नहीं, और दूसरा कि डाइइलेक्ट्रिक डालने से और कैपेसिटेंस बढ़ गया। वाह, सोने में सुहागा हो गया ये तो, है ना। तो क्या हो गया डाइइलेक्ट्रिक का इफेक्ट, अगर आप किसी भी कैपेसिटेंस के बीच में डाइइलेक्ट्रिक डाल दो तो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट टाइम्स आपका कैपेसिटेंस क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया था कैपेसि-, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट आपका वैक्यूम का कितना होगा, वन, वैक्यूम में तो कोई चेंज नहीं होगा, के की वैल्यू कितनी आएगी, वन। डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट वाटर का आपको याद रखना है कितना, एटी, ठीक है। और, और किसका, बस ये दो याद रखो वाटर का, ठीक है, बस।
किसके वाला किसके वाटर लिख दो ना ऊपर वैक्यूम और
ऊपर वाले वैक्यूम।
टॉपिक भी डाल दो dielectric dielectric in parallel plate capacitor.
Effect of dielectric in parallel plate capacitor, heading अभी डाल देते हैं।
ये उसका साइन है वो भी नहीं बताया।
किसका सिंबल? पैरेलल प्लेट कैपेसिटर को अपन कैसे डिनोट करते हैं? ऐसे। याद रखना, अगर एक बड़ी एक छोटी लाइन बनाओगे तो बैटरी बन जाएगी, जो पहले बनाते थे आप, है ना। एक बड़ी एक छोटी लाइन नहीं करना है, दोनों को बराबर लाइन करना है। बराबर लाइन होगी तो क्या है? कैपेसिटर, और ये क्या है? बैटरी सेल। चलो आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े क्या बच्चों?
Yes sir, यस सर,
चलो आगे बढ़ते हैं फिर। हाँ
नहीं अच्छा
हाँ है ही थोड़ा सा, चलो ठीक है। चलो एक बार फटाक से क्विक रिवीजन करते हैं, क्या क्या पढ़ा अपन ने। अपन ने सबसे पहले देखा कैपेसिटेंस क्या होता है। कैपेसिटेंस एनर्जी को स्टोर करके रखता है। अब मैं ये बता सकता हूं किस फॉर्म में, किस फॉर्म में? इलेक्ट्रिक फील्ड। किस फॉर्म में? क्योंकि दोनों प्लेट के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड है ना, sigma by epsilon naught. Net, net कितना है? सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट। तो जो कैपेसिटर है वो एनर्जी को स्टोर करके रखता है in the form of electric field. अब ये लिख सकते हो, आगे जो नोट्स लिखे हो उसके आगे लिख सकते हो, या लिख ही देता हूं एक बार मैं, चलो फिर फटाक से आपको मैं रिवाइज करा दूंगा। नोट, ज्ञान की बात, ज्ञान की बात। Energy is stored inside the capacitor in the form of electric field. ठीक है, कैपेसिटर के अंदर एनर्जी स्टोर होती है in the form of electric field. चलो अब रिवीजन करते हैं, लिख लिए। हाँ, तो कैपेसिटेंस क्या था? बाल्टी ऑफ एनर्जी, वो एनर्जी को स्टोर करके रखा है किस फॉर्म में? इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्म में। बट कैपेसिटेंस है क्या? प्रॉपर्टी है चार्ज को होल्ड करने की प्रॉपर्टी पर यूनिट वोल्ट। एक यूनिट वोल्ट में कितना चार्ज को स्टोर करके रख सकता है, जितना ज्यादा चार्ज को स्टोर करके रख सकता है उतनी ज्यादा कैपेसिटेंस। लेकिन अपन ने एक बात देखी थी, सी ना तो क्यू के ऊपर डिपेंड कर रहा था ना तो वी, वो फिजिकल प्रॉपर्टी के ऊपर डिपेंड कर रहा था। जैसे स्फेरिकल कंडक्टर का कितना आया था? Four pi epsilon naught R, four pi तो कांस्टेंट, एप्सिलॉन नॉट मीडियम के ऊपर डिपेंड कर रहा था और आर रेडियस, वो भी फिजिकल प्रॉपर्टी हो गई। तो किसी भी ना तो चार्ज के ऊपर डिपेंड किया ना वोल्ट। बात समझ में आई? भले ही सी का फॉर्मूला में क्यू बाई वी आ रहा है, लेकिन ना तो वो क्यू के ऊपर डिपेंड कर रहा है ना तो वो वी के ऊपर डिपेंड कर रहा है। ठीक है, फिर उसके बाद अपन ने निकाला था स्फेरिकल कंडक्टर का, अगर आर रेडियस का है तो कितना आया था capacitance? Four pi epsilon naught R. कितना आया था? Four pi epsilon naught R. अब ये जो आर रेडियस अर्थ का भी डाल दोगे तब भी ये वैल्यू कितनी आएगी? टेन की पावर माइनस ट्वेल्व इंटू टेन की पावर सिक्स, टेन की पावर माइनस सिक्स के आसपास आ रही है, या टेन की power minus eighteen,
minus eighteen minus twelve minus six
minus twelve plus six,
अभी माइनस
Radius of earth is plus ten की पावर सिक्स में आता है, six point four into ten की पावर सिक्स, है ना। तो टेन की पावर माइनस ट्वेल्व इंटू टेन की पावर सिक्स, नेट नेट क्या हो जाएगा, टेन की पावर माइनस सिक्स, है ना, ठीक है। तो कैपेसिटेंस आ गया टेन की पावर माइनस सिक्स, तो बहुत छोटा यूनिट है, तो इसलिए अपन क्या यूज करते हैं, माइक्रो फेराडे। क्या यूज करते हैं, माइक्रो, ठीक है। और ऐसा unit is farad and scalar quantity, it is a scalar quantity. आगे रिवाइज करते हैं फटाफट, ठीक है। फिर अपन ने देखा पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, अगर एक पॉजिटिव प्लेट के पास नेगेटिव प्लेट लेके आ जाओ तो कैपेसिटेंस क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, तो इसलिए अपन पैरेलल प्लेट कैपेसिटर यूज करते हैं। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर में दो प्लेट को एकदम पास पास माने तो इन्फाइनाइट प्लेट हो गई, तो इसके कारण भी sigma by two epsilon naught electric field, इसके कारण भी sigma by two epsilon naught electric field, तो नेट नेट इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी हो गई, सिग्मा बाई एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। Electric field into distance D कर दिए, electric field into distance D, तो पोटेंशियल आ गया और पोटेंशियल को यहां पर वैल्यू पुट कर दिए, तो जो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर का कैपेसिटेंस आया वो कितना आया, epsilon naught A by D, कितना आया, epsilon naught A by D. अब अगर मैं इसके बीच में, कैपेसिटर के बीच में डाइइलेक्ट्रिक डाल दूं तो क्या आ जाएगा, एक के और आ जाएगा, के टाइम्स बढ़ जाएगा, है ना। यही फिर अपन ने देखा कि अगर आपने डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ला दिया है, कोई डाइइलेक्ट्रिक डाल दिया है पैरेलल प्लेट के बीच में, तो क्या के टाइम्स बढ़ जाएगा, मतलब सी क्या हो जाएगा, K epsilon naught A by D, K times बढ़ जाएगा। Is that clear?
Yes sir.
आगे बढ़ते हैं। फिर ये तो बता दिया एनर्जी किस फॉर्म में स्टोर होती है, in the form of electric field. आगे बढ़ते हैं, चलो इतना क्लियर हो गया है ना, एनर्जी स्टोर, डाइइलेक्ट्रिक का इफेक्ट, पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, सब अपन ने पढ़ लिया। अब अपन को पढ़ना है एनर्जी स्टोर्ड इनसाइड कैपेसिटर। कितनी एनर्जी स्टोर्ड होती है कैपेसिटर के अंदर, कितनी एनर्जी स्टोर्ड है, इसका डेरिवेशन। अगेन ये डेरिवेशन महत्वपूर्ण है क्योंकि ये आपकी भगवत गीता में दिया हुआ है, मतलब एनसीईआरटी है ना, आपके लिए एनसीईआरटी भगवत गीता है, उसमें दिया हुआ है, उसमें दिया हुआ हर एक एक शब्द आपके लिए इंपॉर्टेंट है। Is that clear?
Yes.
Good boys. हाँ आगे, एनर्जी स्टोर्ड इनसाइड कैपेसिटर।
बोले
ये लोग बोलेंगे दो ही दो बॉयज जाते हैं, गर्ल्स किसको बोल रहे हैं सर। चलो एनर्जी स्टोर्ड इनसाइड कैपेसिटर,
बोल के बताओ मुझे ना।
ठीक है। चलो अब आगे देखो, अब अपन ने देखा मान लो इसमें तो टोटल चार्ज बाद में क्यू और माइनस क्यू है, तो आया कहां से, यहां पर क्यू और यहां पर माइनस क्यू। एक तरीके से क्या हुआ, यहीं से क्यू चार्ज निकल के यहां पर आ गया तो यहां पॉजिटिव हो गया, और यहां से निकल गया तो यहां क्या बच गया, नेगेटिव। तो अपन ने बोला अच्छा चलो भैया, अब एक्चुअल में हुआ क्या होगा, पहले तो पूरा खाली होगा, फिर थोड़ा चार्ज यहाँ से आया, यहाँ थोड़ा चार्ज हो गया, फिर जब दूसरा लाया तो यहाँ ऑलरेडी चार्ज था तो उसके कारण वर्क करना पड़ा होगा। जितना आप वर्क करते जाओगे इस चार्ज को यहाँ से यहाँ लाने में, उतनी एनर्जी स्टोर होते जाएगी। तो अपन ने बोला चलो भैया वर्क डन निकाल लेते हैं, वर्क डन आ गया तो अपना पोटेंशियल आ जाएगा, है ना। तो अपन ने बोला चलो भैया डिराइव कर देते हैं। तो अपन मान लेते हैं कि किसी टाइम में, किसी टाइम में ऑलरेडी इसमें स्मॉल क्यू और इसमें प्लस क्यू और इसमें माइनस क्यू चार्ज आ गया है, मान लिए। और अब अपन मान रहे हैं कि अब अपन छोटा सा डी क्यू चार्ज, एकदम छोटा सा भैया, point zero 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 one coulomb का एकदम छोटा सा चार्ज को अपन यहाँ से उठा के वहाँ पर लेकर के जा रहे हैं। अगेन इसका चार्ज क्यू, इसका एरिया ए, सब कुछ। तो एक बात बताओ, यहाँ पर नेट अपन ने देख लिया था, इलेक्ट्रिक फील्ड कितनी थी, Q by A epsilon naught निकाल लिया था। तो नेट नेट इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पर कितनी आ गई थी, electric field, net electric field कितनी आ गई थी, Q by A epsilon naught आ गई थी। इलेक्ट्रिक फील्ड इंटू डिस्टेंस, दोनों के बीच की डिस्टेंस डी कर दूँगा तो पोटेंशियल डिफरेंस भी आ जाएगा, ठीक है। क्यों डी, डी डायरेक्ट मल्टीप्लाई किया, क्यों डायरेक्ट मल्टीप्लाई किया, हाँ पोटेंशियल निकालने के लिए।
क्योंकि पोटेंशियल पोटेंशियल
चलो तो क्योंकि कांस्टेंट था, क्यों डायरेक्ट मल्टीप्लाई किया ये पूछ रहा हूँ। डायरेक्ट मल्टीप्लाई इसलिए किया क्योंकि कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड था, कांस्टेंट नहीं होता तो अगेन इंटीग्रेट करके निकालना पड़ता। अब कांस्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड था तो मैंने क्या कर दिया, Q by epsilon naught into D, ये आपका नेट नेट आ गया पोटेंशियल। अब क्या आ गया ये पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक फील्ड को मैंने किससे मल्टीप्लाई कर दिया, डिस्टेंस से, तो क्या आ गया पोटेंशियल। अब मेरे को निकालना क्या है इसमें, work done, energy stored, potential energy, क्या निकालना है, पोटेंशियल एनर्जी।
पोटेंशियल
तो पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकाला जाएगा, into Q, volt into Q. तो अब देखो पोटेंशियल एनर्जी छोटे से चार्ज की कितनी आ गई, Q D by A epsilon naught, ये तो था पोटेंशियल, इनटू कितना चार्ज लेके जा रहे हैं, डी क्यू। अब ये तो छोटा सा चार्ज जो लेके गए उसके कारण पोटेंशियल एनर्जी आई ना, अपन को तो पूरे चार्ज के कारण चाहिए, जीरो से लेके कैपिटल सिक्स कैपिटल क्यू तक के लिए, तो क्या करेंगे, इंटीग्रेट। अपन ने क्या किया, मान लिया किसी टाइम में इसमें कैपिटल क्यू है, इसमें माइनस क्यू है, स्मॉल क्यू, और अब अपन यहाँ से छोटा सा डी क्यू चार्ज लेके जा रहे हैं। तो ये जो डी क्यू चार्ज लेके जा रहे हैं उसके लिए कितना वर्क डन किया, कितना एनर्जी स्टोर हुई, वो तो अपन ने निकाल लिया पोटेंशियल इनटू चार्ज क्यू। लेकिन सिर्फ ये छोटे से चार्ज के कारण थोड़ी निकालना है अपन को, तो टोटल निकालना है। टोटल आपने क्या किया, स्टार्टिंग में पूरा खाली था, न्यूट्रल था दोनों, जीरो जीरो चार्ज, और आपने टोटल क्यू चार्ज यहाँ से निकाल के यहाँ लेके गए, यहाँ पर कैपिटल क्यू, यहाँ माइनस क्यू, तो ये टोटल एनर्जी निकालनी है अपन को। अभी अपन ने एनर्जी किसके कारण निकाली, सिर्फ डी क्यू के कारण। टोटल निकालना है तो क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेट, कहाँ से कहाँ तक, जीरो से क्यू तक। पहले चार्ज कितना था, जीरो, और अब फाइनल चार्ज कितना है, क्यू। तो अपना पोटेंशियल एनर्जी कितना आ जाएगा, D by A epsilon naught, constant है बाहर निकाल दूं, integration of Q dot D Q, Q का जीरो से क्यू तक, क्यू का integration Q square by two, X का इंटीग्रेशन क्या होता है, एक्स स्क्वायर बाई टू, तो क्यू का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, क्यू स्क्वायर बाई टू, तो D by A epsilon naught Q square by
yes sir
Two, small Q square by two, तो कैपिटल क्यू ऊपर से वैल्यू पुट किया, माइनस नीचे जीरो था, तो ये आंसर आ गया।
Capital Q
ठीक है, ठीक है, तो हाँ बस अब क्या करना है अपन को, epsilon naught A by D, इसको क्या लिख सकता हूँ, सी लिख सकता हूँ capacitance, epsilon naught A by D, तो ये डी को यहाँ लेके आऊँगा तो इसके अपॉन में आ जाएगा, तो epsilon naught A by D को क्या लिख देता हूँ, सी। तो फाइनल है आपका फॉर्मूला आ गया Q square by two C, जो नींद में भी याद होना चाहिए, नींद में भी याद होना चाहिए। लिखो जल्दी से, जल्दी से लिखो। बस अब एक कॉम्बिनेशन बचा है, पाँच मिनट का टॉपिक वो पढ़ेंगे कल, क्योंकि आई थिंक अब से सर के आने का टाइम हो गया है। से सर आ गए क्या?
combination बचा है पाँच मिनट हो जाएगा कॉम्बिनेशन।
भेज दियो व्हाट्सएप, बंद कर दो,
हो जाएगा पाँच मिनट कॉम्बिनेशन। सीरीज पैरेलल का है। सेम है।
लाइट बंद मत करो यहाँ पर। हम्म, वो वाला भी रहने देना, अभी लाइट मैं बंद कर दूँगा। चलो पढ़े एक इसका और दो फॉर्मूला जो है वो देख लेते हैं, फिर उसके बाद कॉम्बिनेशन कल करेंगे, है ना। वैसे 41 मिनट्स, एक घंटे में तो पूरा हो जाता।
तो पाँच मिनट
चलो
हो गया।
आगे बढ़े। अब देखो एक फॉर्मूला आ गया आपका यू का, जो एनर्जी स्टोर्ड है, एनर्जी स्टोर्ड का मान लो, एनर्जी स्टोर्ड का फॉर्मूला आ गया Q square by two C. अब अगर आपको याद हो तो पावर का फॉर्मूला जो करंट इलेक्ट्रिसिटी में आया था वो क्या आया था, V into आई। इसी में ओम्स लॉ लगा लगा के आई स्क्वायर आर एक फॉर्मूला ये और निकाल लिए थे, वी स्क्वायर बाई आर एक और था, एक ही फॉर्मूला, बस ओम्स लॉ लगा के उसका रूप बदल रहा था। वैसे ही एनर्जी, कितनी एनर्जी स्टोर्ड है उसका एक ही फॉर्मूला मान लो, उसी को तीन तरीके से लिखते हैं। एक तो हो गया Q square by two C. अब एक जो ओरिजिनल आपका कैपेसिटेंस का फॉर्मूला है क्या है, क्यू बाई वी. अगर मैं यहाँ पर पुट कर दूँ, सी की वैल्यू पुट कर दूँ, देखो सी की जगह क्या पुट कर दूँ, क्यू बाई वी, तो क्या आ जाएगा Q square by two C के जगह क्यू बाई वी. एक क्यू ने एक क्यू को मार दिया, तो एक फॉर्मूला और क्या आ गया, हाफ क्यू वी। अब एक और फॉर्मूला, अभी क्या पुट किया था मैंने, एक फॉर्मूला तो ये है,
सर हाफ क्यू बी स्क्वायर होगा ना,
क्यों
क्योंकि क्यू का स्क्वायर है
नहीं तो क्यू की वैल्यू पुट की नहीं किया, मैं तो सी की वैल्यू पुट किया, सी के जगह क्यू बाई वी.
अच्छा
अब पुट करूँगा क्यू की, अब क्यू की वैल्यू क्या है, सी इंटू वी, तो क्यू स्क्वायर के जगह क्या लिख दूँगा, C square V square by two C. एक सी ने एक सी को मार दिया, हाफ सी वी स्क्वायर। मेरे को यही सबसे पहले याद आता है, energy stored inside the formula जब भी पढ़ता हूँ ना तो सबसे पहले दिमाग में क्या आता है, हाफ सी वी स्क्वायर। लेकिन आपको कोई भी आए काम चल जाएगा। अब एक बात बताओ, कैपेसिटेंस और चार्ज दिया तो ये फॉर्मूला यूज करोगे, चार्ज और पोटेंशियल डिफरेंस दिया तो ये फॉर्मूला, वोल्टेज दिया तो, और कैपेसिटेंस और वोल्टेज दिया तो ये फॉर्मूला।
है एक ही फॉर्मूला, उसी को मोड़ तोड़ के दे दिया गया है। तो तीन फॉर्मूले बोल दिए गए हैं energy stored inside the capacitor के, half C V square, half Q V, Q square by two C. तो इसी के साथ अपन आज का लेक्चर करते हैं कंप्लीट। अगर आप भी ज्वाइन करना चाहते हैं face to face class, AC classroom में पूरे डिजिटल बोर्ड के साथ कंप्लीट रिकॉर्डिंग के साथ ये लेक्चर्स जो कि दिसंबर तक आपके कंप्लीट कर दिए जाएंगे, प्योर NCERT बेस्ड, NCERT के हिसाब से आपके टॉपिक्स चलेंगे, सीक्वेंस से लेकर के सारी चीजें, है ना। और नोट्स जो मैं आपको यहाँ पर बना रहा हूं आप इसको लिखते जाएंगे, पॉज करके लिख सकते हैं बाद में, या यहाँ पर भी इनको मैंने थोड़ा बहुत समय तो दिया है लिखने का, है ना, ठीक है। तो आप यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप मुझे कॉल करना चाहते हैं तो आप मुझे इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं ज्वाइन करने के लिए। ये जो कोचिंग आपकी चल रही है ये Surajpur में चल रही है, Surajpur छत्तीसगढ़ में, है ना। और आप मुझे कॉल कर सकते हैं इस नंबर पे seven zero triple six eighty three thousand, ये नंबर पे आप मेरे को कॉल करके संपर्क कर सकते हैं। बाकी जो भी जानकारी आपको चाहिए। धन्यवाद, जय हिंद, बाय बाय।